हिमाचल में एक दिन में ही पारा 40 पार हो गया है। मौसम विग्यान केंदर शिमला की 6 मई की अपडेट के अनुसार पिछले कल यानी 5 मई को नेरी हमीरपूर का सबसे अधिक्तम तापमान 40.5 डिगरी सेलसियस रिकॉर्ड किया गया है। वहीं आज केलंक का सबसे कम नियुनतम तापमान 4.0 डिगरी दर्ज किया गया। पिछले 24 घंटे में नियुनतम तापमान में बड़ा बदलाव नहीं देखा गया है। वहीं अधिक्तम तापमान में उलेखनी ये बढ़ोतरी दर्ज की गई है। अभी नियुनतम और अधिक्तम तापमान सामाने है। मौसम विग्यान केंदर शुमला की अपडेट के अनुसार 7 मई को मैदानिक शेत्रों में मौसम साफ रह सकता है। मद्धे और उच्च परवदी शेत्रों में मौसम खराब रहने का अनुमान है। 8 मई को पूरे हिमाचल में मौसम साफ बना रह सकता है। ऐसे में गर्मी के सताने की संभावना है। 9 मई से गर्मी से कुछ राहत मिल सकती है। 9 मई को एक पश्चिमी विक्षोब सक्री होने की संभावना है। इसका असर 12 मई तक देखने को मिल सकता है। इस दौरान 9 और 10 मई को 1-2 स्थानों पर व ग्यारा और 12 मई को अनेक स्थानों पर बारिश की संभावना है। इसके साथ ही 9 से 12 मई तक 1-2 स्थानों पर आंधी, तूफान और बिजली चमकने की संभावना को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। हिमाचुल से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 News, Choice of हिमाचुल के साथ।